कहान राज को करन मन करू महान यह काज आत्म ज्ञान की प्राप्ति हेत् मंगलमय सुखसाज मंगलमय सुखसाज मंगलम् ज्ञाया है राज म चैतन्य सभावी भगवान आत्मा अनादी अनन्त शुद्ध चैतन्य मात्र छे शुद्ध चैतन्य मात्र ज्ञान मात्र भगवान आत्मा आत्मानी परियायमा आज सुधी अनुभव मा आवेवन थी जे समये आत्मानी परियायमा आत्मा अनुभव मा आवेशे त्यारे ए निर्मल आत्मानु भूती प्रगड थाईशे અને આતમાં અનાદી અનંત શુદ્ધ છે स्रद्धा नू एमा एकत्व थवु अने चारीत्र नू स्थीर थवु अने आज रिते अनन्द गुणों नी एकतारूप जे निर्विकल्प अनुभूती प्रगट थाई छे ए निर्विकल्प अनुभूती एज आत्म सिद्धी छे आत्म सिद्धी शास्त्र मा आ अनुभूती नी विधी छे अनुभूती नी विधी आत्म सिद्धी शास्त्र मा वर्णवी छे परम कृपाडू देव आत्म सिद्धी शास्त्र नी 142 गाथाओ मा आजे 142 गाथाओ मा जे वर्णन कर्यू छे एके गाथाओने ए जो लक्षमा लईने के एक गाथा नो बिजी गाथा साथे नो केवी रिते संबंध छे अने संबंवई छे एना पर आपने एक कल्लाक नो समई छे अने 142 गाथाओ छे प्रयास करिये छे के दरेग गाथा ने आपनी पासे आत्मसिद्धे शास्त्र आप सर्व पासे छे ने इमा एके गाथा थी केवा प्रकारे एनो जे संबंवई छे एने आपने थोड़ू तीवर गती लेशु समई ना अभावने लिधे पन मुडभुत वाज्ये छे एने लक्षमा राखी ने ए गाथा ओना संबंद ने समझ छे उस्वथी पहला गाथा एक जे स्वरूप समझावी ना पाम्यो दू अनन्द समझावी उते पदनमू स्री सदगुरु भगवन्द अईया जेमके आपने विगत बे सेशन मा चर्चा करी मुटा भागनी चर्चा आपद पर थाई चुकी छे स्वरूपना संबंद मा समझना संबंद मा दूखना संबंद मा अनन्दना संबंद मा अनन्दना संब गुरू भगवन्थना संब्दमाने आम छवप अधना संब्दमा आरिते विस्तृत चर्चा थाई चुकी शें एक खालियामा एक अंतर समझ वानू छें के यहां स्री सद्धुरू भगवन्थ ज्यां गुरू अनिस सद्गूरू अब बेश ब्दचे शास्त्रों मां अब बे शब्दों ना प्रयोक थाई छे अने गुरु शब्द क्या वपराई छे अने सद गुरु क्या वपराई छे मुट्टा भागना शास्त्रों मा आतमे जोयू ओशे देव शास्त्र अने गुरु तो एमा जे देव शास्त्र अने गुरु ए देव शास्त्र नी साथे जारे गु गुणस्थान वर्ती बावलिंगी मुनी एने इनु कारण छे काणके देव शास्त्र गुरुनी पूजा वोई छे अने चोथू अने पांचमु गुणस्थान जे छे ए चोथा अने पांचमा गुणस्थान मा स्रद्धा छे अने पांचमा मा स्रद्धा ज्यान अने चारीत्र पन अन्षेशे, स्रद्धा और ग्ञान पुज्य न थी, जे अनुवत महा व्रत रूप, पांच मम मातर अनुवत छे चुछा न 누ह राद चे, अने स्रद्धा ग्यान पूज्य नथी चारीत्र पूज्य छे अने एटला माटे ते पंच पर्मिष्ठी नी पूजाओ ओई छे देवशास्तर गुरुनी पूजाओ ओई छे पन सम्यक द्रष्टी नी पूजा न थी ओती और के सम्यक द्रष्टी नी जो पूजा थाई तो सम् युद्ध करवाचे। पण अंदर गर बीच चे आ सद्गुरु नो और्थ सम्यक द्रष्टी गुरु ए नो और्थ समझु चोथा गुणस्तान थी लेने बारमा गुणस्तान सुदी आ सद्गुरु ए आ काल मा आपनने जे आ स्वरूप समझावियो छे तरत यहनो सबंद एवीरिते जुडायो के आ काल मा आउस्वरूप जारे समझाई स्वरूप नुू समझन थवी एनो और्थ जिए मोक्ष मार्ग के जीव मोक्ष मार्ग मा लागे मोक्षना मार्ग मां लागे त्यारे शिश्य ने वो प्रश्ण थे कि मोक्ष मार्ग मां आवे मारे लागवू छे तो सु करवू आनो लोप थवो एनो और थे चे के मोक्ष मार्ग क्याई जतो नथी रयो मोक्ष मार्ग एनी जग्या ये चे केवा मा आवे चे के रातरीना समय मा रस्तावो बन थे जाई चे पेलाना जमाना मा आवू थतू पन रस्ता ओ बन नता थता, रस्ता ओ ओ उपर सूर्यनों प्रकाश नतो पड़तो एटले इम केवा मा आउतू के रस्ता बन थे ही जाईतो रस्ता तो खुला ज रेता येना ओपर प्रकाश नतो पड़तो कृपालो देव के चे के लोप थाइगयो छे एनो ओर थे चे कि अत्यारे आ काल मा एवा कोई ज्ञानी ओ ए मार्ग उपर प्रकाश नाखना रा नथी कृपालुदेव मार्ग ने बनावता नथी मार्ग पर मात्र प्रकाश नाखे छे अने मोक्ष मार्ग प्रकाशक जे शास्त्र चे एमा पन आज वाद चे कि मोक्ष मार्ग उपर प्रकाश नाक्यों छे, मोक्ष मार्ग बनाव्यों नथी एटले कि आतो अनादी अनन्त मार्ग छे, ए मार्ग ने यह विचारवा आत्मार्थी ने भाख्यो अत्र अगोप्य एवात कई आ मोक्ष मार्ग पर जीव लागवा मांगे चे पन केम नथी लागतो येना सम्मन मां 3G, 4 अने 5 मिया त्रण गाथा चे 3G गाथा जे चे, 3G गाथा मां बनने नू वर्णन एक साथे चे जेने क्रिया जड अने शुष्क ग्यानीना नाम थी कया चे आ बे जीव ओ एवा चे कि जेनू मोक्ष मार प्रकाशक ना सात्मा अधिकार मा सौथी मुटो अधिकार जे मा आनू वर्णन करियू छे अने सात्मा अधिकार मा क्रिया जड माटे नू नाम आपिए जे व्यावारा भासी मित्या द्रष्टी અને શુષ્ક DAMરલે નાયુશે પ્ંતં છે નાચે મિથ્યાદ્રષટી अग्यानी ने अनेकांत करूना वोई छे अग्यानी ने एकांत करूना वोई छे कसाई बकरी ने मारे गाही ने मारे अग्यानी ने गाही ने बकरी उपर करूना आवे छे कसाई उपर द्वेश थाई छे अने गाही ने बकरी प्रत्य जेटली करूना छे एटली करूना कसाई प्रत्य छे, आ अनेकांद करूना चे, ग्ञानी ने करूना ओभ जे छे, तर्था चोथी ने पांच मी गाथा माजे क्रिया जड़ ने शुषक ग्ञानी बनने ना एक साथे नाम लख्या, चोथा मा क्रिया जड़ नी परिवाशा बतावी, कि बाही क्रिया मा राज्ता अंतर भेधण काई ग्ञान मार्ग निशेदता ते क्रिया जड़ आईं। आमाँ समझवाजेवू एछे कि प्रिया जड क्रिया करें आने ग्णाननो निशेद करें छे अने शुष्क ज्णानी छे ये ज्णाने पकड़ी ने बेटो छे पड़ने क्रिया न सिखु ये खोटू न थी, पण क्रिया नो निषेद करेऊ ये खोटू अने एक्रिया करेऊ ये खोटू न थी, काण के कोईपन वस्तुने जो आपड़े लक्षमा लेवी होई, समझवू होई, एना पर एकागर थवू होई, तो एकने मुख्य ने एकने गौन करवू पड़े, जेवेदे फोटो पाड़वो होई, तो एक आक बंद करिये छे, औने एक आक खुली राखिया चेन फोटो पा देवी, एना मतलब निशेद करवो, निशेद क्या रही न करवो, गौन करवो, अने लोक मा तो कोई आवू करतुनू थी फोटो पड़वो माटे आख फोड़े, अत्वा तो कोईनू निशान वीटे मारवो होई, तो एक आक आक ने बंद कर देशे, ने एक ने खुली आवारनों समन्वाई जे छे, एक बोवज एटलो रस्प्रत छे समझवा जेवो छे, अई या चट्थी गाथा मा तरत अज, ए निश्चे याने वी आवारनों फरी समन्वाई करेओ, के वैरा ग्यादी सफड तो जो सह आतम ज्ञान, तेमज आतम ज्ञान नी प्राप्ती त प्रणान नी दान, वैरा ग्यादी जे आतमा मा प्रगड थाई, कशाईनी मंदता रूप जे भाव छे, एक कशाईनी मंदता मा जीव अटकी जाई छे, अने एम मानी बेसे, जे माजे सवारे की दू, के अहिया ते आहूं भगवान आतमा छुए वो विकल्प, अने आ पजे थाई छे, एक विकल्प ने आतमा मानी लेई छे, मने आतमा मली गयो, खरे खरे विकल्प नो अनुबव तो, एले कशाईनी मंदता जे छे, ए बहु जरूरी छे, अने जेवी ते कपडू मेलू थाई वोई तो एने पावडर ना पाणी मा बोड़वा मा आवे, अने पजी एनो मेल दूर थाई, जो पहला त्याने मेल दूर करवा जाए, तो दूर करवो अघरो छे, ए टला माटे वितरागता सुधी सिधो न पहुँचे, पहला वईराग्य थी ये पोते भिंजाएलो होई, तो वितरागता सुधी पहुँचे, कशाईनी मंदता जो होई, व भूले नी जपान। पहुचवा माटे आता, निश्चई सुधी पहुचवा माटे, निश्चई नी प्राप्ती सता व्यवार छुटी जाईचे। आत्मार्थी जन एएं याँ पण आ त्रन वाद छे एक साथे, आ जयाजा जे जये योग्यचे, आ योग्यता योग्य जिये चे ये स्रधाने बतावे चे, आ योग्य शब्द मूटा बगे स्रधाना मुख्यता थी वप्राई चे, जयाजा जे जये योग्य Tes टे समझ से तो यह कि गाता मा विस्तार पन करी शूँ कृ कश ना आट भी गाता नो पछी 11 Met бли Gat सेवे सदगूरु चरण ने त्यागी दै नीज पक्ष, पामे ते पर्मार्थ नीज पदनोले लक्ष तता सदगुरुने मेंहां बतावी के जे भूल था इती आजसुदी ये भूल थी मुक्त थवह पार्वल मटे शदगुरुना चरण ने सेवे पक दबावे एम नहीं चरण ने सेवे शदगुरु ना उपधेशने यथार्फ रूपे गरहन करे दर्षित पांच लक्षणौं बताव्या आत्मघ्ञान आ ग्ञानने बताव्या चे समदर्षित विचरे उदै प्रयोग आमाजे जे आत्म ज्ञान समदर्शिता विचरे उदै प्रयोग अपूर्व वानी परम्सृत असद्गुरु लक्षणी योग। विचरे उदै प्रयोग आत्म ज्ञान समदर्शिता विचरे उदै परम्सृत असद्गुरु लक्षणी योग। विचरे उदै प्रयोग आत्म ज्ञान समदर्शिता विचरे उदै परम्सृत असद्गुरु लक्षणी योग। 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 तो सद्गुरु नो उपदेश पचे तो एक इदू के परम्सृत असद्गुरु लक्षणी योग। अनि समझ्यावन उपकार शो समझे जीन्स्वरु जेया निष्चै प्रगड थाई चे त्या व्यवहार वोईचे एना पेला कोई व्यवहार न थी समझ्यावन उपकार शो ज्यारे समझ्यु आ सोरु त्यारे सद्गुरु नो खड़ो भवेशु करवुू। तो के सदगुरुन्य मळे तो अजिया गुपाय हिचे। तो के सद सित्धा हो, तो एक तो फार्पकला मेना आरे चीत्धा आजियेगी। एटले जे आच्छो पदमा आत्मा चे आत्मा नित्या चे ए संबन्धी जे मुख्य जेनू सेंटर पॉइंट आत्मा ओई एवा जे शास्त्र चे सद गुरुनो योग न ओई त्या देव शास्त्र ने गुरु अत्रों कहिये चे मा शास्त्र ने वच्चे राखिये चे देव गुरू पेला देव लीदा पछी शास्त्र ने पछी गुरु देव शास्त्र गुरू आघ शास्त्र वच्चे चे करनके देव छे लिविंगछे जीवित अन गुरू पन जिवित चेन, शास्त्र चे और नोनलिविंग चे अन 2 जणा 16 जता 20 लाग रूप्या उए 10 लाग रूपय udot 20 लाग रूप्या क्या राख्षे? चौध मी गाथा मा के छे के हवे, अत्वा सद्गुरू ये कैया, जे अवगाहन काज तेते नित्य विचारवा करी मतांतर त्याज, आ गाथा मा घुनु रहसी एछे, कि पोताना मत मतांतर छोडी ने, गुरू जो तम ने एम के आम कर, तो तमारे एक करवू, कान के गुरू न ये समय एटलूत देखा शे कि आवू मने केम की दू, आ वाचवानू केम की दू, आ भणवानू केम की दू, पड़ एनी पाछड घणा उंडा कारण वोई छे, ये गुरु जाने चे, अने तमने ए खबर पड़ शे, जारे तमारी ये दशा आऊ से, कि खरे-खर सद गुरु ये आनाकार ने कईऊ तो, पड़ गुरु नी पासे जही ने, गुरु ना योग्य मार्ग दर्शन एठ़ल जीव समझवा नथी इस तो, अने अजी एमज माने चे गुमारी जाते शोधी लेश, जाते मने मली जसे, तो जाते मलतू नथी, एतला माटे अत्यार नी स्थिती ये वी छे के आत्मा टेबल ने जाने, खुरसी ने जाने बदू जाने चे पन आत्मा पोते पोता ने जानतो नथी, अत्यार या स्थिती ये वी छे के आँख चे ये आँख आखी दुनिया ने देखे चे पन आँख पोते पोता ने देखती नथी, आँख ये के वू अंग आत्मा आत्मा ने जानी शके सद्गुरु रूपी दर्पण नी समीब जाई तो पन जारे आँख दर्पण नी सामे जाई तो दर्पण आखने नती देखतू आखज आखने देखे छे दर्पण तो निमित छे जारे आत्मा शिष्य सद्गुरु पस जय तो सद्गुरु शिश्य पोतेज आत्माने देखे चे पोताना पुरुशार्थ वड़े गुरु तो हाजर होई चे त्या ये कई करता नथी मात्र हाजरी होई चे एटला माटे एक गुरुनी मैमा बतावी अने एक कई हो के पोतानी जाते चाले चे एना संब्ध माँ पंदर सोड सत्तर ने अधार्मी गाथा माना दीक शत्रुमाहा नीज चंदे नमराई नीज एटले स्वह नीच छंद एटले स्वचंद आरी ते चार गाथा खास आ स्वचंदी जिवोना संब्ध मां के जे पोतानी जाते मोक्ष ना मार्ग पर चालवा मांगया चे पोताना मत अनुसार अन आ ब् भौर। छुटी जवी एकले त्याथी सू आवे छे बस मार एना थी मतलब शाया कोरो थे गयो कोरो थे इन बेसे छे अस चंता मटी कई एड़ता में सामले हो से त्रण रूपयान पांच रूपया वाड़ा शिश्य भी एचे गुरू पासे जाएचे अन गुरू ने के चे ज्ञान क्यां पाई ना थी कितला पाईस लाख से क्या थान रूपया बजय ने पूछ तने तेक मने अड़भी आवड़ा थीच तक तार राइँ पांच रूपया कर मारा पांच गियम तेक बीरूपया भूस वाना काणक खोटो लाइन आई वोच्छु एटले ट्ले अ कोरो थे इं मा कोई पूछे परदेश कें बदार जाओ जो के सस्ताम पती जाए त्या जल्दी पर एले कोरी पाटी जो यह खरे खर आना उपर मा सिग्मंट फ्राउड जर्मनी मा एना उपर घणा बदा संशोधनों करया अने एने एक तमें जारे सांभडों छो त्यारे तमारा कान नी अने ए विचार जे चालतो होई ने तमें ए विचार नो रस लेता हो अन तमने एम लागे के गुरुनी वाणी सांभडी ने मने आन्द केम न थी आओ तो खरेकर तमारा अंदर ये समय जे विचार चालता ता ए विचार नो रस अंदर उतर तो तो वानी नू जे भावतो ये रस उत्रियोत न थी अंदर नो पोता नो जे रस उत्रियोत चे अनि ये रस मिथ्यात वनो चे एटले आनंद आवे के वी रिते एटले ए जे पड़दो जे ये तो कई देए के बैई काड़ो आहा थाटाओ अने प्यलू देखातू नथी एटले वधार खतर्नाक छे सचन्दी जीवनी वृत्ती विश्य बताई उन चल्ले बताईू मानादीक शत्रू महा आम तो क्रोधादी कशाई कहिया चे क्रोध मान माया लोब शरू थाई चे क्र पाड़ो देए क्रोधी न शरू करियू मान थी करियू मानादीक काण के मनुष्य गती नी मुख्यता थी कथन चे अने मनुष्य गतीमा मान कशाई मुख्य होई चे नरक मा क्रोध मनुष्यमा मान तेरियंचुमा माया अने देव मा लोब आ चार कशाई नी मुख्यता होई अने एटला माटे ते अहीं या मनुष्य गती मांनी मुख्यता थी कथन करियो माना अधिक्षत्रू महा अने ये बताविव अहंकार ना कार्णे आ मान कशाई ना कार्णे जीव अठके ओछे ना कार्णे नाक नो मेल कईयो छे मान कशाई नाक नो मेल छे जेम कशाई नो भाव आत्मा मा थयो पन छोडवा जेवो छे जेम नाक मा मेल थयो छे पन छोड़ी देवा जेवो छे राखवा जेवो नथी काण के नाक ना अंदर थे येलो मेल शेरिर नू अंग नथी पन विकार छे एवी ते आ मान आत्मामा उत्पन थाएचे पण ये आत्मानो सभाव नथी मेल छे अनि ये मेल कान्णो पन कई शक्ता ता आखनो ये शक्ता ता नाक नो ज केम कीदो येनू काने छे कान के सवथी चिकनो मेल नाक नो वोई गम्मे एटलो काड़ो थोड़ोक तो रही जाए पेला करणो रूप्यानी संपत्ती वालो हतो त्या एनू अहंकार हतो अने संपत्ती छोड़ी दी अवे आटलू बदू मू छोड़नारो केटलू मू दू छोड़ियो तो ए छोड़वानू अहंकार आवी गयो पेला भोगवानू अहंकार आवी पन जेने भोगवियो तो ए पन चैतन्य न्यारो और त्यागवा वाली स्थिती एना थी चैतन्य न्यारो एचैतन्य ते हुँ एव एनामा एक गत्व न थयुँ एटले अग्ञ्ञानी न अग्ञ्णी रहो पेला नाम तु ग्रहस्त तो त्यारे रमेश और दिक्षाली दा पशी नाम थई कि शुरेश जी बहु सारा तो के जो मारा वखाण करे नाम बनने शरीर ना जता पेला ये रमेश शरीर नू नाम थु अने सुरेश सागर जी शरीर नू नाम चे शरीर ना जे नाम चे एमा तनमा इता रही गई और आत्मा मा हुँ पणू न थियु एटले दिक्षाल लही ने पण जी बहुत आत्मसिद्धि शास्त्र नू रदयी छे आव ओगनिसमी गाथा जे चे आएक गाथा एवी छे के अत्यारे भारतमा देश विदेश मा जे लोको भरिन बेठा चे पोता नी अंदर घणू बदू ए लोको के चे आत्मसिद्धि शास्त्र मानवा में तयार चे आए एक गाथा नव ओई तो आए एक गाथा ओगनिसमी गाथा चे आना ओगनिसमी गाथा उपर पुझ्य गुर्देव स्री कांजी स्वामी जो एनो अर्थ न करे ओँ तो आ गाथा ने आत्मसिद्धि शास्त्र अत्यारे जे प्रकाश मा वी रही चे आवेत नहीं आनके पुझ ग्यान था पचि विनई करे तो करे के वी रही ते के वल ग्यान था यू तो वंध्य वंदक भाव छुटी यू तया राग नो विकल्पद नथी तो गुरुनो विनई अवे करे के वी रही ते आनो भाव बोवन्डोंड हो चे कोई पहला गुनस्थान मा चे शिष्य गुरु है करे के वी रही तो के वी रही तो गुर्द लें विन अर्थ करेंक न mortar के खे में अले के वड्यान था यू और जाने अचे कोई तो अई या पॉंचे श्यो आज जान वू बस आज विनाई ग्ञान एज विनाई छे अने ग्ञान एज त्याग छे समय सार नी चोंत्रिसमी गाथाम आनो खुलासो करियो छे ज्ञान अज प्रत्या ख्यान छे अग ज्ञान नू स्वरूप जे छे ये पे अनने बिजो भाव ये आप कोई एक भीरला आनू रहस्य समझे चे अनन्त कालसुधी भगवानानो विनाई करिये चे अनन्त कालसुधी अमारा गुरुजी केता कि क्यारे पन जो समाचार पन मले ने अने गुरुनो विनाई करवानो भाव बतावता गुरुनो विनाई करवानो भाव बताता भाव ब आप pou तो में जम्धानू आप आप आफू आबध हो वी नैं ये तो बार नो वी नैंग्य के अवी नहीं असली वी नहीं तो ये छे निया रूके निष्चे वी नहीं ये छे अगनी संस्कार माटे आवी जा तो यहम नहीं समझतों के तारा गुरुनों विनाई करें। अगनी संस्कार माटे नहीं समझतों के तारा गुरुनों विनाई करें। अगनी संस्कार माटे तारा गुरुनों विनाई करें। तारा गुरुनों विनाई करें। गुरुनों विनाई करें। लिनतों थता नती, थाई त्यारे करो विनाई। अगनी जारे ये भगवान थया और पोता नमा अनंत काल माटे लिन थया। आज गुरुनों विनाई। गुरु ये जेवु करें। तु एवु करें। कि मारा तरफ पन तु नजर न करतों, तु तारा तरफ करजे। आण कि मारा तरफ नजर करिश्टों राग थशे, अन तारा तरफ नजर करिश्टों वितरागता थशे। आणि आउँ जो शिश्य करें। तो आसली विनेई गुरु नो करियो छे, आसली विनेई छे, क्रुपाळु देवे विनेई नू सुरुप बतावियू ने वाते कई, कि एवो मार्ग विनेई तवनो भाख्यो स्री वितराग, मुल हेतु ए मार्ग नो समझे कोई सुपाग्य, सोभाग भाई, आनी अंदा आज मुल हेतु ए मार्ग नो समझे कोई सुपाग, आ विनेई नो मार्ग छे, एक ज उपाई छे, गुरु ना ज्ञाननी तिजोरी ने खोलवानी चावी विनेई छे, आ विनेई अज एक मात्र चावी छे, जेटलो बनीशक गुरु नो विनेई करे, आज ए ग्ञान आपो तु आएक, एक कलाग माते, पर्ण तु पन्तमें आटला भीणाई वान धेन बेठा चओं वि एक कलाग चलावी शे, टेंशना आइघी एक कलाग मा करे, शेंता नहीं करो, तो एक कलाग अब भीणाई करो, पन्तमें आख ब्लाव करे, त एक जुदु वधार है कि आटला, आट तमें राखो एना माथा उपर, तो तीजोरी खोला वीश्य काई, सेट नी तीजोरी बंधुक नी अणी पर खुले, पन गुरुना ज्ञान नी तीजोरी बंधुक नी अणी आम राखो तो न खुले, आम राखी बंधुक चलो ज्ञान आपो तीजोरी खोलो, पेलू यादो य भुली जाई सूके वूतू तो एतो एके विनई जेटलो करे आचावी छे अने कुरुपावड देव एविनई अने आ विनई नो दुरूपयोग पन कुरुपावड देवना टाइम मा एटलो थो तो तो अन अत्यारे थाई छे अन भविश्यमाई थशे कार्ण के आ पेवूँ छे के कुगूरु ओपचे नो लाव उठावे छे ये तरत जामा लख्यू असद गूरु एविनई नो लाव लहे जो काई महा मोहनी करमती बुडे भवजड माई एके शे अने केवी इते नक्की करे के कोण सद गूरु ने कोण कुगूरु गूरु क्यारे पन ए अने के में नए के कि हूं तमारो गूरु जोच अने रूची पन गुरु नहीं ले कोईनो गूरु थवामा रूची नहीं ले आमा बोव उन्डू रहस्या कारण ये चे कारण के अत्यारे शिश्य थकी आजे अहिना आ बे वस्तो च्पता आ पर्मात्मानू नोच श्वरू अने आ गुरुनू, हवे अईया कोई शिष्य मलेवनू, शिष्य हवे गुरु, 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 एम केही छे, के तमे मारा गुरु, तमे मारा गुरु, हवे आ पदूच्यू के आ भगवाननू पदूच्यू, के परमात्म पदूच्यू छे, हवे जे आत्मा अनुभव मा आवयो ज्ञानीने अनुभव मा आवयो त्यारे किवो अनुभव मा हूँ कोण कि हूँ परमात्मा हूँ परमात्मा तो परमात्मा अनुपणा नो अनुभव थयो आटला उचा पद वालो हूँ एवो अनुभव थयो हवे आवा पद मा कोण रस ले कि हूँ तमारो गुरू ए तम बुद्धना जीवन्या घटना चे दिपंकरना भव मा इवी ते पूर्व भव मा आवीदे थयो तू के शिष्य जारे आवता अने ज्ञान लेवा माटे त्या बेसता त्यारे ये पोते शिष्य जारे पगे पड़े त्यारे पोते ए शिष्य ने पगे लागता बद्धा शिष्यों ने बंदन करे तो शिष्यों केता आपने अठपटू लागे चे अमें तमने पगे लाग ये बराबर पन तमें अमने शुकाम लागो चो तो कि बस आज तमने एसास करा आवा माटे कि जीवो आईया महान तत्व चे ने आईया पन ये उच्छे पोताने नीचा न तमने एसास थाई कि अमें नीचा न थी अमें ते आज महान चे जे अईया चे ये तमने एसास करा आवा माटे एले सद गुरू हमेशा आईये केशे कि तमें पोते परमात्मा चो अने को गुरू केशे तमें मारा शिष्य चो अने हूँ तमारो गुरू चो अईया आप कोई तमनेम की दू नहीं के गुरुजी, गुरुजी की दू, गुरुराज की दू, गुरुदेव की दू, गुरुदेव की दू, गुरुदेव स्री की दू, कोई पन नाम अईया, औने एक अंदर थी मिठाशनी जे लहर अंदर मा आवे, अरे वा, छुपो रस, ये छुपो अवे आमा एने कई नथी जे के वोई के एला आईनो रस बस ए सद्ध गुरु छे असद गुरु आईया चे सद्ध गुरु आईया चे एकले आए वाद करी असद गुरु ए वी नहीं नो लाव लहे जो काई महा मोहनी कर्म थी बूडे भुचर माई तरतज पछी मुमुक्षु जीवना संबन्द मा ए वाद कई के आवा असद गुरु मा कोण फसातो न थी यने सद गुरु ने थे कोण ओलखे तो के मुमुक्ष होई मुमुक्षु जीवते समझे ए वी चार होई मतार थी जीवते अवलोली नीरतार जारे कोई नेम कीदू के बज्जोगु गुगुरु थी, तो के जो अमने जानी जोई ने आवो की दू छे, अमनारा माटे जावाद करी छे, खरेकर अमने ते संभडावा माटे आ की दू छे, आवो उन्धू अर्थ को इक पकड़ी ले, तो तर्थज गुरुपा ओर देगी के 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 आवो को अवडो अर्थ ले, तो यहनों उफड़े भोगवे, बाकी यह मतार्थी छे, मुक्षु जीव छे, यह उन दो अर्थ न थी ले, तो गुर्देव स्रीकांजी स्वामी केता, केता के कोई व्यक्ति ने कई हूँ के जो जो नीचे जो इन चाल जे, जो इन नही चाले तो पड़ीश, तो तो ने बढ की गेंछ के जो, अ रणी कोई जो, पड़वानू के हूँ की तो नीचे जो इन चाले इस तो पड़ीश, आटली वातकाली करी, जो लित पड़वानू के जो, तो मुमूक्ष जीव चे, मुन्च थी मूमूक्ष, जो इती मुमूक्ष नी इच्छा धरावे, आवीज पूनस्थान मा एवो अनुभव मा आवेओ, के मुक्त स्वरूप छे एवो अनुभव मा आवेओ, त्यारे खरी ये जिग्णासा भावना जागी, के आवीज पून ता, आवीज द्रव्य सभाव मा जेवी पून ता छे, शुद्ध ता छे, एवीज पून शुद्ध ता परियायमा प्रक्टे, बस एक खरी रिते चोथा गुणस्तान थिया मुमुक्षु थायो, एना पेला खरो मुमुक्षु पन त्या न थी, आ निश्चे मुमुक्षुनी परिबाशा थाई, निश्चे मुमुक्षुनी, आन एना पछी त्रेविसमी गाथा मा होई मतार्थी, तेने थाय ना आतम लक्ष, ते मतार्थी लक्षणों एहीं कया निर्पक्ष, आ मतार्थी चीवना, जे मुतारथी छे उन्दू लेले छे उन्धू ग्रहन करेगे ले 23 गाथा वो सुदिनो जे विशयी छे ये आरीते छे अने हवे या त्रेविस गाथा ने पच्छ या मतार्थी ना लक्षन वाली आ च्ववीस थी लेए त्यां त्रीस ये जे चे दस गाथा आ दस गाथा समझ वा जे वीचे पने नो टाइम अमे गया वरस थी राजोता क्यारे आवे पन आजे सवारेज खबर पड़ी कि आ त्रेविस दस आ 10 गाथा ये जे मा जीवट क्यों चे अन पची नी पंदर नू पची को उच्छ ये 24 गाथा ये मा मतार्थी जीव ना लक्षनों को या चे कि मतार्थी क्या फसाई चे कि बाहिय त्याग पन ज्ञान नही ते माने गुरु सत्य अथवा नीजिकोड धर्मना ते गुरु माज आज मा मतार्थी जीव जे छे ए बार नू देखे छे बार नू देखी ने ते वेने बार ना वेश ना अंदर अत्ते गुरु मानियो कि आवो वेश हो ए तले गुरु अथ्वा तो पछी कई टिकाटीला करी नाख्या अथ्वा तो जटा वधारी दी अथ्वा तो मुन्णन करी नाख्यू कईक ने कईक डाड़ी वधारी दी आरी ते कोई ने कोई अथ्वा तो बिलकूल पछी येवी ते नग न थे इने जंगल मा जता है रहा आब दा बार ना लक्षण हो छे अने आ लक्षण हो थी जो कोई पोताने गुरू माने के मनावे तो आ बदा आशे कूल गुरू आ बदा बाहिय गुरू आ कू गुरू एन एटला माटे काण के आ आर मा बदलाव आववाथी ये अंतर मा परिवर्तन आवे एवो जरूरी न थी येटलू खरू एम राखियो कि भगवान भुलाई जाई चैंगल गड़ामा येण है माडा पेरी न राख है कि माडा पेरी हो याद आ आवे भगवान याद आवी चैंगल चैतन्य पर्मात्म परमात्मा नहीं बुल्री शक तो ए माला नहीं बूले पेरे तो सारी वास ठीक छे ने योग्य लागे यहा परिणाम इहाग रहता होए तो पंद आ उपाई नहीं नहीं, embarrassing तो जने आत्मा मले। एटला मांटे आजे विधी जे छे, ये कुपावरो देवेजे आमां विधी बतावी छे, ये विधी समझवा जेवी छे। प्रेतलुई न जोई है। अंगुठा चापो एवे आरी गया। अवे के करे तो उस करे सू। तो ये सरकस मा घ्याने, इमने की दू। मने काम आपी दओ। तो सरकस वाड़ा एक दू। के वे काम सू। आपो। कि हमारे इक काम तह तो याद आयू पर न काम छे कमर एक सीह तो इसी मरी गयो छे अने सीह नी खाल उमें कई नाकी चे पड़ी छे तो एक काम कर जो अनुच इनों सीही रोल आवें तेया तमें सीहनी खाल ओधी ने भी तेया अंदर जवानु और अमेन सीहनी आवाद ने बुदू रेकोर्ड करें राखिए यह गर्जना थाचे एले तरतत आवे तेमारे समझी जवानु के अंदर थी गर्जना था इच्पन तमारे खाले तेया वदू करवानु खाल उठेंज वानु आबर अर्चेट उन्ट अंचार पके वित तया चालतूं आवित हम जवानु बराबर यहां चार पके वंचालें जितातान सरकस ना था तया ना था आटे सामें जोहीं के भीयो सीहाँ विटेज से एागयो के तत यहाँ एब एक अभिक हाँई था लू पड़ों भी थे काड़के पब्लिक नहीं थे यूंगे आशू सरकस में नहीं सरकस चालू थे यूंग अगडबर थे कि आओ सी तो बेग पगवाड़ों के रहें जोयों नथी सामे थी सी आवे आतों के मरी आवे करूँ शू पेला एक ही दू के चुप था के शू अवाज करो शे बोल्यों तू एक लो चुटनी मारो शो हूं यारो शू बेया कपड़ा सी ना पिर आज बारना कपड़ा पिर ली दा पड़ अंदर मा सी जे वो जरूरी न थी आ नाम थी बारना लक्षणों थी आ कोई संबन न थी आ मार्ग एवो चे एक व्यक्ति ने पुछी तारू नाम सूचे तो के गजराज सी तो के तार पपान नाम तो के वनराज सी अब दा माव सी सी अच्छे क्या जवो चे तो के लाइन्स क्लब नी मिटिंग मा अच्छा तेक आया के म बोचो क्या कुत्रा भसे जोन थोड़ी क्वारा सी नाम लगाड़ा आशे लाइन्स क्लब नी मिटिंग छे पन अंदर मा परिवर्त नावे जरूरी न थी एटला माटे एक रुपाळू दिवा आमा सार बतावे बाहिय त्याग पन ज्ञान नहीं तेवाने गुरु सत्ति अ बाब दादानी कुल परंपरा छोड़ी कानके आ रहस्य बोव उन्डा चे आ मार गेवो छे बाब दादानी कुल परंपरा न छोड़े तो थाए नी कानके 24-24 तिर्थंकर क्षत्री परिवार मातान युद्ध करवान लड़ाई लडवी एतो बाब दादानु काम जतू तो परमपरा ने आगल न चलावी, तो चौवीसे तिर्थंकर ये पद ने पाम्या, तो तिर्थंकरोंने पण कूड परमपरा छोडवी पड़े, जो ये पद पाम्वु होई, तो अहिंहां अपड़ा माटे पण के बद्धी कूड परमपरा, अत्यारे आखा जगत मा ये थे, इर पूछा पेला ते कयो धरम साचो कया भगवान साचा आखी दुनिया माँ चाली रुचिक नाना छोकरा ने पेले थी स्टोर करी दीदू एला प्रश् नातीद पूस्तो अने एतला माटे या बहुख खतरनाक परिणां जगत मा आव्या जिरे प्रश्ण चोकरा नत्याख पूछा पेला तेने जवाब मलीकर हो चोकरा ये प्रश्ण आजे अतुने के कया भगवान साचा जिसस साचा अल्ला खुदा साचा महमत साचा बुद्ध साचा मावीर साचा कोण साचा आजे आ साचा ये जवाब अतो अने ये नो जवाब अतो के पिता जी बताओ कया भगवान साचा वोई भगवान कोने किवाई आनो जवाब एने आपी दितो, अन जवाब त्यारे आपयो, जारे प्रश्न अतोद नहीं, अने कोई पन प्रश्न नो जवाब वगर प्रश्न ये मली जाई, त्यारे ए प्रश्न नो जवाब वगर प्रश्ने मली जाई, एटला माटे एटलो खतरनाक बनी जाई छे, ए चोकर त्या थी थाई आत्मिक विकास नी पेला प्रश्ण थाई औने पची जवाब मले तो ये विकास नू काण अने एनू प्रूफ है चे आत्मसिद्री शास्त्रमा शिष्यने शंका तै औने पची समाधान मल्यू तो ये पामे चे सद गुरु ना उपदेश थी आविववपूर काण के शंका थी साधना शरू थाई चे अने त्या शंका पेला ते आखी दुनिया मा तही रियो चे एटला माटे छोकराने ब्लैंक रेवादो कोरो रेवादो एना उपर तमारी पोतानी स्वतंत्रमान्यता अने आरोपीत न करीदो अईसु थी के तमने जे गुरु रुच एज गुरु तमारा छोकरा माटे साचा एम न कई दो एने विचार जागवादो एना अंदर प्रश्ण उठे अने एना कार्णे थे इने सु परिवर्तन आवे चे एनी चर्चा आपड़े परमदी उसे करीशु के अत्यारे अमुक अमुक जग्या ए जे जहीन कुड मा परि वचा करी तो खबर पढ़ छे के टली जरूर छे कि आपनो पोतानों आगरह छोडिए अने कही है क्या है कि परिए तने आरुच युक योग्ये लागे करी दिए पर पोतानी माणे ताने आरोपीत करी देवी आपन आम अने बि upright जीव siendo n गम्मे एटलू केवा थिये करशे, नहीं करशे, त्यारे पोता ना करवा थिज करशे, ये सतंत्रताने जाना छे, एटले मातर निवेदन करी देचे, आनू स्वरुब वुण्डू छे, आउसर मले क्यारेक चर्चा पाची था से, दर्तज पची मतार्थी जीवनी बिजी जे भूलो थाई छे, जे जिन देए प्रमाणने समवसरन आदी सिध्धी वर्णन समझे जिन नुरोकी रहे निज बुद्धी, मतार्थी जीव आपन भूल करे छे, पेली जे भूल अती आ गुरुना संबंध मा आती, ये आ देवना संबंध मा भूल छे, आनू आ कनेक्षन छे 24 मा ने 25 मा एद गुरुना संबंध मा अने आ देवना संबंध मा शरीर ना जे लक्षनों छे, ए लक्षनों ने अने समोसरन आदी नेत्ते भगवान नी मही मा आज ये जोईू कि भगवान केटला महान छे, समोसरन रतन वईभव, आ बदू बार नू देखी ने जम जाने छ चे के भगवान केतला महान छे, पन भगवान वितराकताना कारणे महान छे, आ बदाना कारणे जो महान होई तो आ बदानी व्यवस्था करनार तो देव छे, समोसरन नी रचना करनार देव छे, तो एटलो तो पाकू था यूँ के देव पासे तो आ समोसरन करता है वधारे काण के जे आ बधू करता है नी पसे तो वधार है जो आटलो तो मालाईया लाएवाज चे त्या तो केटलो योशे तो ए देव पची एना थी वधारे महान थे गया तो एक इदू के आ होगु एना काणे भगवान महान न थी पन पूर्ण वित्राक्ताने सर्वग्यता प्रक् आवाद प्न तमब घयासे जानों चारे कॉरू के चारे कॉरू माँ थी त्रण संद गोर्व शिश्यनू केटलू ध्यान राखे बस आज गुरू गुरू छे बाकी बदा गुरू नहीं पो निजमान आर्थे पोता ने अहंकार पोशायू एमा फसाई गयो अन्य त्रोन सद गुरू ने गुमावी दी दा त्या थी एने मान न मल्यू एटला माटे के आटलू जो मल्यू तो घणू मल्यू के मने पर्मात्मानी पदवी मली गई ने आ गुरू थकी बस आबधू मली गयू हो मारी साथे पर्सनल मिटिंग गुरू नी नपन थाए मने कोई फरक न थी पड़तो आटली वात मने बत्याई दी थी आवू उंचू पद आप्यू आ पथी मारे बिजू कई नथी जोतू एवो अंदर माँ भाव जागे एटला माटे अईया चाव विस्मी गाथामा कईू सत्या विस्मी गाथामा ज्ञान संबंधी ब्रह्म के देवादी गती भंग माँ जे समझे सुरुत ज्ञान माने निजुमत वेश्नो आग्रह मुक्ति नी दाल देवादी गती आजे शास्त्र ना अंदर जेक पड़ भेदो छे अवे गती ना भेदो पचिया लोक ना भेदो कर्म ना भेदो कर्मनी अवस्ताओ बंद सत्ता उदय उदिर ना उदकर्षन अपकर्षन संक्रम निधती निकाचित उप्षम क्षय उप्षम आयो बदी शास्त्रों गोमट सार कर्मकान, जीवकान, लबदी सार क्षपना सार तिलोई पनत्ती, धवला, जैदवला, महा धवला, शटखंडा गम, अ बदा शास्त्रों, याद कर लिए दानमान लिए दुख बसमों ज्ञानी थाई गयो, तो के आई बहुत ब्रह्म छे, आउँ याद क अध्यान तुम ने पोच्छू, तम ये वीचार कर शो, बद्धू तो येका दिवस्त चुटी जैसे, याद नाथी, बपोर नूप उच्छी तो ब्या चुटी जैसे, और काल नूँ तो बिल्कुली खबर नाथी, सूचु, आउँ थाई, आउँ याद नाथी, अभान ना चुटी जनम थेए बपोर नूप शुखा दूए याद नतु, अन्ति या नरक मा जनम थेओने भाव ना भाव याद आवी जाए, बे भाव पेला शूओ तो न चार भाव पेला शूओ तो ग्णा वधी जैसे, आउण वधार वा माठे तो आत्म हत्या करें, तो ये ज्णा वधी जाई आ करता नहीं पाचा कोई एले आ तो खाली वाद छे के ज्ञाननों स्वरूप आउँ छे मां कई बो मोटाई नथी नहीं तो पाची चिठी मालख हैं छे ले नाम पाचो आपड़ू होई किया मैं तो त्या थी सीख्याता आ ए छे के ज्ञान मां बो मधारे पड़ ज्ञास्त्रों ना ज्ञान तम्हें याद केटला करया ए महत्वन नहीं केटली गाथाओ याद छे महत्वन नहीं कश्युद नहीं खाली एक लोज घणालो कोन्या प्रश्ण होई कि अमने याद नथी रेतू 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 याद राखवा वालू ज्ञान छे याद नथी रेतू याद नथी रेतू य यह वाद अवे यहां केई छे अठिया विश्मी गाथा मा लईयू स्वरूप न व्रत्ति नू ग्रहिव व्रत अभिमान ग्रहे नई परमार्थ ने लेवा लोकिक मान अईया आवे यह केई छे आ ज्यान साथे सबंद तो होवे चारीत्र नीवाद करी यहां चारीत्र ना संवंद मां मतार्थी केवी ते भूल करें चे आव रत ने बदू बार्नू बदू ग्रहन कर ली तू बार्थी बदू ग्रहन करिव पन अंदर नू जे छे यहां परिवर्तन न आवियो औने यह ग्रहन पन एटले करिव अहंकार्ना कार्णे सनमान मान ख्याती प्रसीद्धी बार्नू लाव आब बदू जो मले छे ए टला माटे ग्रहन करिव तो आवा जीव पन पामता नतीकां के नू धिये बदू बहीर लक्षी बदू बार्नू अने अलोग छे अलोग और अलोग ताई है आट लोग प्रकारे थाई ना करो तो आम थाई ना करो तो आम थाई नाばい लिस्ट आम थाई ऐा से लिस्ट प्ला चाई यह थाई अने आटला मा आ थाई ने आटला मा आ थाई ने आटला मा आ थाई एक आम्बिल करो तो एमा आटला उपास नू फड़ मलेन आटला उपास करो तो पचो एमा आटला नू फड़ मलेन एमा तमर आटला नरक कपाईन आटला स्वरक कपाईन आप बद्धु जे छे ने आप बद छी एचे यह लाक्तूत न थी खग्वान कोई व्यक्ति औरेछ की गिसल hazas हां। दस लाक रुप्या लेइन जाई छे और ते फिर धिल उनुचिर यहां थे का बिज़्यों बिय वर्स प बिज़ूइंत स्मय दस लाक रुप्या लेइन जाएं जाएं। आपने जे वेल्यू आपने जे मुल्यांकन करिये चे बार ना लक्षेत ते तमें जोई वह से कोई ने दाद जे कोई साफ सफ़े बातरूम मा कर तो जोजो ते दाद पड़िया चे पड़ी ना जाए पांसो रुपया नू चोक्ठ हो तो पने जोजो साचे वुझे दात नू ध्यान राख जे ये दात नू ध्यान राखे और आद जे अता नू ध्यानत नहीं राख्यों क्या हम खांगे मफत ना मळ आचे और जे मफत ना मळ एनी किम्मत छे नी थाए अन जे टलू ये पांसो रुपयान न धात नू ध्यान राखिऊ जे टलू ज्वान राखियो तो छोक्ठानों वारो नो आवे आपनी जे लेवल जे आपनों के पैसा थी माँ पिया चा बेवरस वेड़ी फिना वे देखाता नथी आप बार वाली द्रश्टी चे बार नी द्रश्टी चे एले कृपावलों देगे आप बार नू व्रत लिदू अहंकार ना माटे अभीमान माटे के हुँ केटलों मोटो अने आज ज्या सुधी भेद चे ने त्या सुधी अंदर मा आनंदद नथी अभेद ता ज्या प्रगड़ थे के हुँ जे वो अईया एवा तम है भगवान एटला माटे ते एकज आसवर बहु अंदर छे अमुक अमुक जिग्या है अमुक युनिवर्सिटी माँ कॉलेजों माँ अमुक एवा यवा लोको माँ के जहा प्रवचन था प्रवचन माटे गुरू नी खोड़सी अलग निशिष्य नी अलग नग नह उई एक साथे इवा नों मतलब इह चे के बार नू जिये अचे बार माँ कोई पन वरत तप कई पन command तमें अंगीकार करों चे तो केक अहंकार idän आवे क्या रहे ज्ञान पन कोई ने आपो चे अहंकार आवे कर दो में unseremार फ见 आपेलू कही न थी तमारो पोतानो पुन्या ना उदै hubs च कि तमने आप बधू सहचे मलियू छे अने खरे-खर तो वात एवी छे कि कोई प्रवचन आपतु होई ने प्रवचन आपतु होई एना करता तमारों पुण्य नो उदई वधारे होई कराण के प्रवचन आपनू छे सानना आठ वागे तो सवार थी ये तैयारी मा लागया छे कि प्रवचन मा एक कलाक मा सू बोलिश आ बोलिश आ बोलिश आ बोलिश आ बोलिश एक शास्त्र बिजू शास्त्र तेजू शास्त्र बद्दा शास्त्र एटला फेर व्या अन तो पुन्यशाली कोण एम नू पुन्यशाली जो रेडिमेड बदू तैयार मळियो चे अन आधनो जमानो रेडिमेड नो जमानो जमानो चे फूड पन बदू रेडिमेड सी तो ओडर करो ओटल मा कौन घर बनावे फासफूड मंगा ओ पस अने फासफूड ने फासट डेथ यह बारना व्रतने अहंकारने ग्रहन करी ने यह री ते व्रता दी बदा करया अत्यार सुधी अने जेवे इते साप जेचे काचली ने छोड़ी दे पन अंदर ना जहरने छोड़तो न थी आज जेवे बारती कपडा पन अंदर ना मिध्यातो ना जहरने न छोड़ी तो अहिया आरे ते 28 गाथा थाई पन अमारे करवीती एकसो ब्याता लिस हाम आमारों तो कही न थी तमारों पुन्य तुड़ू ओचू पड़ा जे पन अजी चिंता न करो भगवान काल नो दिवस चे अजी आ अठ्याविस गाथा पची ओगन त्रिस्थी लिने एकसो ब्याता लिस काल ना डोड कर लाकना सेशन मा आपने अजी आशा राखिये के अजी था से न थाई तो जी बपोर चे आप पर मात्माओ आट लावी नई वान थे ने वाद सांपले पर मात्माओने प्रणाम करूँ चे आप याशे प्राणाम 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 प्र प्रिलोग नाना आत्मने प्रिया हो, श्री आत्मसिति शास्क्रमने प्रिया हो, ओू।